अगर दोस्तों आपने नियो बैंक के अंदर एकाउंट ओपिन करने के लिए ही वीडियो के उपर किलिक करा है तो वीडियो को पूरा देखना अब बल्कि ये नियो बैंक आपको सिर्फ एक saving account ही ने provide कराती है यहां से आप loan भी apply कर सकते हैं, card भी apply कर सकते हैं और अपने एक digital savings account भी open कर सकते हैं अब हमारी बातों से आपको फाइनली पता चल गया होगा कि आज किस वीडियो के अंदर हम जानने वाले NYE app के अंदर किस प्रकार से एक अपने bank account को open कर सकते हैं साथी दोसो इसके अंदर account open करने के लिए आपके पास आधार card, pen card अगर है तो आपका successful account open हो जाएगा और यहाँ पर जैसे दोसो आपका account open होगा इस्टेंट ही आपको virtual debit card मिल जाएगा virtual debit card को online किसी भी platform पर आप यूज कर सकते हैं और जैसे इसके virtual debit card को आप activate करोगे तो इस्टेंट ही आपको 2000 रुपे का cash back भी देखने को मिल जाएगा account जैसे आपका successful open हो जाएगा इस्टेंट ही आप इसके mobile banking और internet banking को यूज कर सकते हैं वहें पर अपना आप investment भी कर सकते हैं आपको virtual debit card मिल जाएगा UPI के जरिया आप लेंदेन वगेरा कर सकते हैं अगर आपको एक ऐसी ही new bank के अंदर account open करना है और यहां पर आपको वीडियो के वाइसी भी complete करना नहीं पड़ता है तो इसके लिए बस आपको वीडियो को पूरा देखना अगर आपको वीडियो के अंदर जानकारी समझ आ जाए तो लाइक करके चलको subscribe जरू कर लेना ठीक है साथी दोसों अगर हैं आपर three line पर click करते हैं तो यहां पर आपको NYE card भी provide करा जाता है payment भी कर सकते हैं saving account भी मिलता है और यहां से loan भी आप apply कर सकते हैं इससे भी खास बात करें तो यहां पर अपने desktop में भी इससे login कर सकते हैं इसकी application को download करके login कर सकते हैं यह भी आप देख सकते हैं साथी इसके अंदर दोसों देख सकते हैं आपको NYE card के जो benefit है वो यहां पर आपको मिल जाएंगी जो कि यहां पर instant है अगर account open करते हैं काड को activate करते हैं तो 2000 रुपेक आपको cashback भी देखने को मिल जाएगा और यहां पर online transaction और offline transaction आप कर पाओगे साथी साथ दोसों देख सकते हैं आपर आपको saving account प्रवाइड करा जाता है तो digital तरीके से इस account को आप open कर सकते हैं यहां पर secure internet banking और mobile banking की भी आपको facility प्रवाइड कराई जाती है अब इसके अंदर आपको account को कैसे open करना है तो वीडियो की description में इस application का link मिल जाएगा वहाँ पर click कर सकते हैं या फिर direct आप इसके official page दो inside पर visit करेंगे और यहां पर click करके इसके application को आप यहाँ पर download कर सकते हैं अब account open करने के लिए सबसे पहले दोस्तों NY application को जैसे download कर लेंगे तो application को आप यहाँ पर open करेंगे यहाँ पर भी दोस्तों देख सकते हैं NY prepaid card, banks, payment और loans आपको मिल जाएगा card को अगर आप activate करते हैं तो 2000 रुपे का आपको cashback भी मिल जाएगा चले account open करने के लिए आप यहाँ पर click करेंगे सबसे पहले आप से यहाँ पर mobile number मांगा जाएगा तो आप अपना mobile number इस वाले box में type करेंगे और proceed करेंगे आपके mobile number का verification किया जाएगा तो यह mobile number आपके phone में डला हुआ होना चाहिए और SMS भी आपके mobile में होने चाहिए ठीक है इसके बाद में यहाँ पर आप verify करेंगे आपका mobile number जैसे ही verify हो जाएगा तो mobile number verified successfully का message आजाएगा इस वाले column में mail ID को type करेंगे और proceed करेंगे अब इसके बाद में जो आपने email ID को type किया होगा तो आपके email ID पर एक OTP सेंड किया जाएगा OTP आप यहाँ पर type करेंगे अब यहाँ पर देख सकते हैं हमारी email ID भी successful verify हो चुकी है अब यहाँ पर इसकी जब mobile banking को आप login करेंगे अब यहाँ पर आपको 4-digit का MPIN भी set करना होगा तो इसलिए दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर अपने 4-digit का app-in type करेंगे दोबारा से 4-digit का app-in जो है रिएंटर करेंगे और इसके बाद में आप यहाँ पर submit करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं कि इसके application में login हो चुके हैं हेलो का message भी देखने को मिल जाएगा यहाँ पर भी 200 देख सकते हैं कि अगर आप card को instant activate करते हैं तो 2000 रुपे का आपको cashback voucher देखने को मिल जाएगा अब यहाँ पर account को open करने के लिए देख सकते हैं bank account का आपको section मिल जाएगा अगर आपको यहाँ से loan apply करना तो यहाँ से gold देख सकते हैं और investment भी आप यहाँ से कर सकते हैं जिससे आप online पैसे भी कमा सकते हैं ठीके तो यहाँ पर हमें account को open करना है तो इसलिए यहाँ पर account bank account वाले option पर click करेंगी अब यहाँ पर देख सकते हैं कि identity verification आप से करा जाएगा तो इसके लिए pen card और आधार card आपके पास होना चाहिए profile verification होगा दिन यहाँ पर video के yc होगी और हमारा instant activate हो जाएगा account लेकिन उससे पहले बता दें कि video के yc आपके ऐसे नहीं होगी अब यहाँ पर देख सकते हैं दोनों box पर check out करेंगे इसके बाद में let's get started के option पर click करेंगे इसके बाद में देखेंगी confirm communication address का section मिल जाएगा तो यहाँ पर आधार card पर ckyc के जरी जो आपका address आया वो यहाँ पर मिल जाएगा अगर आपका यही address आपका communication address दोनों अगर सेम है तो इस वाले box पर check out करेंगे तो इसके बाद में marital status को option पर click करेंगे आप married है या फिर unmarried है select करेंगे employment type को option मिल जाएगा click करेंगे आप क्या काम करते हैं वो select करेंगे annual income को option मिल जाएगा यहाँ पर click करेंगे आप एक साल में कितने पैसे कमा लेते हैं select करेंगे qualification के option पर click करेंगे आप कितना पढ़े हुए हैं वो आप यहाँ पर select करेंगे इसके बाद मैं proceed यहाँ पर देख सकते हैं कि nominee details का में section मिल जाएगा अगर आप अपने bank account के इंदर nominee को add करना चाहते हैं तो सबसे पहले nominee का नाम के title को select करेंगे यहाँ पर नाम टाइप करेंगे यहाँ पर click करके nominee की data of birth को select करेंगे यहाँ पर relation with the applicant को option आ जाएगा जिनका आप account open करें उनका और nominee का relation क्या है वो आप यहाँ पर select कर लेंगे अगर दोस्तों account holder का और nominee का अगर address same है तो same as my communication address वाले option पर check out कर देंगे तो nominee का आपको address फिल नहीं करना पड़ेगा अगर कोई भी दूसरा address है तो आप यहाँ पर fail कर सकते हैं फिलाल के लिए अगर आपको nominee add क करना है तो यह सब detail करने के बाद में आप यहाँ पर save के option पर click कर देंगे अगर दोस्तों आप यहाँ पर nominee को बाद में add करना चाहते हैं तो इसकी for new का option मिल जाएगा इस option पर click करेंगे दर इसके बाद में देख सकते हैं यहाँ पर basic information अभी तक कि आपने जो फिल करा जैसे आपका नाम, pen card, date of birth यह मिल जाएगा यहाँ पर profile information भी आपको देखने को मिल जाएगे ठीक तो आप इससे एक बार check out कर लेना दर इसके बाद में आप यहाँ पर proceed के option पर click करेंगे finally इसके बाद में important information आपको देखने को मिल जाएगे अब यहाँ पर दोस्तों साफ साफ बताएगे it is important to rate the six digit code so during video KYC यहाँ कि KYC के दोरान आपको screen number पर six digit का एक आपको code देखने को मिलेगा उस code को दोस्तों आपको बोलना होगा उसी के दोरान वो वीडियो को record करना होगा वही आपको upload कर देना है और KYC आपकी जो successful complete हो जाएगी अब यहाँ पर देख सकते हैं start video KYC now का option आजाएगा आप इस option पर किलिक करेंगे finally यहाँ पर देख सकते हैं get restarted का option आजाएगा तो यहाँ पर इस तरीके से camera का बनके आएगा वीच वीच में आपको अपने चेहरे को रखना होगा then यहाँ पर वो six digit वाला code आप यहाँ पर बोलेंगे ठीक है तो यहाँ पर start recording के option पर किलिक करेंगे then यह यहाँ पर permissions को हमने allow कर दिया है इसके बात मैं देख सकते हैं आपके room के अंदर light होना चाहिए बढ़िया के लिए plain background होना चाहिए आप यहाँ पर I am ready के option पर किलिक करेंगे जिस समय पर हमने भाई का account को open किया था देख सकते हैं यहाँ पर वो six digit का code भी सो हुआ था और इसके बात में जैसे आपका account अक्टिवेट हो जाएगा तो इस तरी किस आप देख सकते हैं यहाँ पर डियर आपका नाम आ जाएगा का आपका मैसस मिल जाएगा कि आपका यहाँ पर successful bank account है वो open हो चुका है देन इसके बाद में यहाँ पर इसके mobile banking में successful login हो चुके आप देख सकते हैं get online card का आपको कुछी तरीके से एक option आ जाएगा आप यहाँ पर किलिक करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर आपको इस्टेंटी 2000 रुपे का cashback चाहिए तो get online card का एक option मिल जाएगा यहाँ पर किलिक करेंगे अगर आपके wallet के अंदर पैसा नहीं तो यहाँ पर पैसा आप यहाँ पर अपना जो है अड कर सकते हैं जिसके बाद में यहाँ पर देख सकते हैं वन टाइम activation फिस तीन सुरुपे का आप से चार्ज लिया जाएगा और जैसे दो हो जाएगा अब दोस्तों आपने पूरा लाइप पूरूप देखिला कि किस प्रकार से अन्वाइए एप के अंदर हम अपने bank account को open कर सकते हैं अब जैसे दोस्तों आपका card activate हो जाएगा तो आप अपने bank account को यूज कर सकते हैं इसकी mobile banking को चालू कर सकते हैं इसका दोस्तों हमने इस वीडियो के अंदर आपको complete process आपको बता दिया अगर इससे related अब भी अगर आपके मन में कोई भी doubt रह गया तो वीडियो के नीचे comment करके आप पूछ सकते हैं एक और हम आपको बात बताना चाहेंगे चाहे आपको payment type मिल जाए या फिर आपको कोई भी एक new bank मिल जा हैं इस वीडियो के अंदर हमने आपको साफ साफ बता दिया ठीक है अगर आपको इस वीडियो के अंदर पूरी तरीके से जानकारी समझ आ गई तो वीडियो को लाइक करके चनल को सब्सक्राइब कर लेना मन में अब भी अगर कोई डाउट रहे गया तो comment करके पूछ सकते ह हम आपको रप्लाई जरूर देंगे तो फिर मिलते हैं दोसों नेक्ट वीडियो में तब तक लिए जाए हैं वन डे मात तरम